हेलो दोस्तों, मेरा नाम राहूल है और आप देख रहे हैं सिक्रेट ओफ प्रैक्टिस इस वीडियो में हम बात करेंगे ध्यान करने से मन की अवस्ता को कैसे समझ सकते हैं बुद्ध ने अपने सोयम के सवाव की जांच करके एक इनसान की घटना की जांच की उन्होंने वास्तविक्ता का पता लगाया और महसूस किया कि प्रतिक व्यक्ति में पांच प्रतिक्रिया के समगर है उन में से चार मानसिक और एक शारेरिक हैं आईए हम भोतिक पहलू से शुरू करते हैं ये सबसे स्पस्ट और खुद का सबसे स्पस्ट हिस्सा है जहांपे कोई भी संबेदना सभी इंद्रियों दोवारा असानी से मान ली जाती है और फिर भी हम बास्तव में इसके बारे में कितना कम जानते हैं सतही रूप से शरीर को नियंत्रन कर सकता है ये है सच्चेत इच्छा के अनुसार चलता है और कारे करता है लेकिन एक अन्य स्थर पर सभी आंतरिक अंग हमारे ज्यान के बिना हमारे नियंत्रन से परेकारे करते हैं एक शुक्ष्म स्थर पर हम कुछ भी नहीं जानते हैं शरीर के परते कोशिका के भीतर होने बाले लगतार जेव रसाइनिक प्रतिक्रियाओं का प्रयोगातमक रूप से लेकिन ये अभी भी बोतिक घटना की अंतिम वास्तविक्ता नहीं है अतहे प्रतीत होता है कि ठोस शरीर उप परमानु कणों और खाली जगा से बना है उप परमानु कणों की वास्तविक्ता ठोस नहीं होती द्रिड नहीं होती उनमें से एक का अस्तित्व अबधी एक सेकिंड के ट्रिलियन से बहुत कम होता है कंड लगतार उठते हैं लुप्त हो जाते हैं पैदा होते हैं नस्ट हो जाते हैं कंपन के इस परभाव की तरह शरीर में ये अपने अस्तित्व में और बाहर से गुजरना इनका चलता रहता है ये है धाई हजार साल पहले बुद्ध द्वारा खोजे गए सबी परदार्थों के शरीर की अंतिम वास्त विक्ता है शरीरिक प्रतिक्रिया के साथ साथ मन की मानसिक प्रक्रिया भी होती है यदि भी इसे चुआ या देखा नहीं जा सकता है हम शरीर के बिना भविश्य के अस्तित्व को देख सकते हैं और दिखा भी सकते हैं लेकिन हम मन के बिना ऐसे किसी भी अस्थित्व की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं फिर भी हम मन के बारे में कितना कम जानते हैं और हम इसे कैसे नियंतरन कर पाते हैं वो भी थोड़े स्थर पर कितनी बार यह करने से इंकार कर देता हैं हम क्या चाहते हैं और भे हम से क्या करवाता है जो हम नहीं चाहते हैं चेतन मन का हमारा नियंतरन प्राप्त रूप से कठिन होता है लेकिन अचेतन हमारी शक्ति या समझ से परे है बुद्ध ने शरीर और मन की जांच की है और उसमें पाया कि उसके चार भाग होते हैं चेतना, अनुभूती, संसनी और प्रतिक्रिया इन चारों में एक के बाद एक के रियक्शन्स आते हैं जैसे पहली प्रतिक्रिया जेतना मन का प्राप्त हिस्सा है यहें बस किसी भी घटना या किसी भी इनपुट या शारिदिक या मानसिक के स्वागत की गटना को पंजिकरित करता है यहें लेवल को असाइन किये बिना या मुले निर्ने देने के बिना अनभव के कच्चे डेटा को नोट करता है दूसरी मानसिक्ता प्रक्रिया धारणा है मन का यह इस्सा पहचानता है जो जेतना द्वारा नोट किया गया है यहें आने वाले कच्चे डेटा को अलग करता है लेवल करता है और मुल्यांकन करके सकरातमक और नकरातमक बनाता है मन का अगला हिस्सा समवेदना है बास्तव में जैसे ही कोई इनपूट आता है या कोई मैसेज या कोई समवेदना आती है संसेजनी के एक संकेत उड़ता है कि कुछ शरीर में हो रहा है या कहीं बहार कुछ हो रहा है जब तक input का आंकल नहीं किया जाता तब तक संसनी तठस्त रहती है लेकिन एक बार एक मुल्यांकन आने वाले डेटा से जुड़ा होता है दिये के मुल्यांकन के अधार पर संबेदना सुखद और अप्रिये हो जाती है यदि संबेदना सुखद है तो एक इच्छा अनुभब को लंबा करने और तेज करने के लिए होती है यदि यहे अप्रिये संसनी है तो इच्छा इसे रोकने या इसे दूर करने के लिए होती है मन का अगला हिस्सा प्रतिक्रिया है मन पसंद या नापसंद के साथ प्रतिक्रिया करता है इसे उधारण से समझते हैं जब कान समानने रूप से काम कर रहा होता है और एक ध्वनी सुनता है तब काम करने लगता है जब ध्वनी को सकरातमक या नकरातमक अर्थ के साथ शब्दों के रूप में पहचानता है तो धारणा का कार्य करने लगती है अगली अनुभूती नाटक में आती है यदि शब्द प्रसंसा करते हैं तो एक सुखद अनुभूती उधपन होती है जो अधिक शब्द प्रसंसा चाहती है यदि वे दुर्विवार कर रहे हैं तो एक अप प्रिये संसनी पैदा होती है जो दुर्विपयोग को रोकना चाहती है जब भी अन्य इंद्रियों में से कोई इन्पूर्ट प्राप्त होता है तो बही चरण होते हैं जेतना अनुभूती संसनी प्रतिक्रिया अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें कमेंट करके जरूर बताएं अपना ज्याद से ज्यादा शेयर करें और न्यू वीडियो के लिए सस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद